जो भी भक्त भगवान हनुमान जी की सच्चे मन से भक्ति करता है, उनके हर कष्ट हर लिए जाते हैं, तभी तो उन्हें संकट मोचन हनुमान कहते हैं। आज हम आपको ऐसे पांच छह उपाय बताएंगे जो हर समस्या के अलग-अलग उपाय हैं। इन उपायों को करने पर हर समस्या का हल मिलेगा। तो सारे उपाय सुनना, आपको कौन सी समस्या है वो उपाय आपको करना है। पहली समस्या, यदि आप बर्बाद हो चुके हो, बर्बाद की हद तक जा चुके हो, तो आपको ये उपाय बता रहा हूँ, पर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, पूरी वीडियो सुन के जाना। तीन मंगलवार करना है। सवा किलो गेहूं का आटा, आटा गूंथते हो रोटी बनाने के लिए गूंथ लो। दस पंद्रह गोबर के कंडे लो, उनके अंगारे बना लो और उस गूंथे हुए आटे का एक रोट या रोटी बनाओ और अंगारे पर सेक लो। सेकने के बाद मीठा हो जाए इतना गुड़ और देसी घी डालकर चूरमा बना लो। उसके लड्डू बनाकर एक हनुमान जी की तस्वीर के आगे रखो और हाथ जोड़कर श्रद्धा पूर्वक कहो, आप जानो आपका काम जाने। और बाकी लड्डू वानरों को खिलाओ या चींटी नगर के पास छोड़ के आ जाओ। जो भी गलत हुआ है सही होता चला जाएगा। दूसरी समस्या आपकी कि यदि आपकी ज़िंदगी में परेशानी समाप्त होने का नाम नहीं ले रही है तो ये उपाय करना है। पूरी वीडियो सुननी है। हनुमान जी को सिंदूर अति प्रिय है। मंगलवार के दिन सूर्यास्त के तुरंत बाद हनुमान जी को सिंदूर अर्पित कीजिए और आपकी जो भी इच्छा है हनुमान जी के मंदिर में कहिए कि हे बजरंगबली, मेरी ये मनोकामना पूरी हो गई तो मैं आपको चोला चढ़ाऊंगा और लाल बूंदी या लड्डू का प्रसाद चढ़ाऊंगा। तीसरी समस्या, यदि कोई इंसान आपका हक मार के बैठा है तो ये उपाय करना है। पूरी वीडियो सुनना, बहुत अच्छे अच्छे उपाय है। तो आपको मंगलवार को सवा मीटर का लाल कपड़ा, अर्थात हनुमान जी की लंगोट के लिए, बाजना नारियल, नारियल को हिलाओगे तो बजेगा वो, सवा दो रुपये और सिंदूर चुटकी भर हनुमान जी वाला। पूजा के स्थान के सामने धरती पर बैठकर गोद में लंगोट या लाल कपड़ा इस तरह मोड़ो कि त्रिभुज बन जाए।
उसमें नारियल और सवा दो रुपये रखकर बांध दो। घर में ऊंची जगह टांग दो और कहो, बाबा ये बंधन है, मेरा हक मिल गया, उस दिन खोल दूंगा और हवन के साथ सवा मणि लगाऊंगा। जिस दिन लगे कि हक वसूल हो गया, उस दिन यह सामग्री चलते पानी में बहा दूंगा। मौज ही मौज होगी। जय श्री राम। अगला उपाय, यदि आपके कोई काम सिद्ध नहीं हो रहे हैं, समझना ध्यान से, तो आपको ये उपाय करना है, पर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। इसको कम से कम तीन मंगलवार करना है। और जब भी अपन इस काम को करते हैं तो ये काम करने के साथ साथ आपको।